लोग फ्रेंड्स स्लाम अलेकूम देखे फ्रेंड्स यह दो इस नेखेट है अब इसका कटिंग भी दिखाऊंगा और इसके सर में जो पत्थर निकलता है वो भी दिखाऊंगा बहुत से लोगों की शिकायत रहती है कि आपने अभी तक पत्थर निकाल के नहीं दिखाए तो दोस्तों आज कोशिश करते हैं पत्थर निकालने की इस तरफ का आप और नहीं यह दो आटा दीजिया आप इस तरफ का यह हडगया प्रेंज अब हमें इससे काम है इसे निकालेंगे करेंगे देखें इस जगा पर यहां पर इसके पथर निकलता है तो हम बहुत हलके हाथ से निकालने की कोशिश करेंगे आप देखते रहे हैं यहां दिखते हैं कि देखिए हलका सापको इस पर मारना है उसके बाद उल्टे से आपको इस तरीचे से देखिए देखिए फ्रेंड्स यह स्टोन दो पत्थर निकलते हैं दोस्तों कि देखिए फ्रेंड्स यह तरीके से था हमने इसको खोला है यहां से और यह स्टोन है इसका यह देखिए यह स्टोन होता है दोस्तों पत्थरी के लिए बहुत कारगर चीज है इसको यहां रख देता हूँ यह देखिए यह स्टोन है दोस्तों अच्छे से देखिए और निकला कहां से यह मैंने आपको बता दिया है इसका पूरा आप ध्यान लखिएगा देखिए अब दूसरा इस तरफ है दोस्तों गिर गया नीचे यह देखिए यह है और यह है अगर सही कटिंग होगी तो खाली इसको जब आपन जमीन पर करेंगे उस टाइम यह खुद पा खुद नीचे गिर जाएगा देखिए दोस्तों इस टूड भी जाए तो कोई कोई फरक नहीं पड़ता अब दोस्तों इसको मैं आपको बताओं कि इसको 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 इसे करना है देखिए यह दो इसमें दो निकलते हैं यह इस तरीके से होते हैं अब इसका इस्तेमाल बताता हूं दोस्तों अब आप देखिए देखिए दोस्तों इसका जो इस्तेमाल आपको करना है वो इसे करना है कि इसको 12 ग्राम इखटा करना है जितने भी आपको पत्थर चाहिए पत्थर निकाली आप 12 ग्राम आपको टोटल इखटा करना है और 12 ग्राम का पाउडर बना लेना है आप मिक्स्ट में बनाना चाहे आप पूड के बनाना चाहिए, खरल में बनाना चाहिए, इमाम दस्ता बहुत पुराना नाम है, इमाम दस्ते के अंदर आप बनाना चाहिए, तो इसको आपको पाउडर बनाईए, सूका, उसके बाद इसको 4-4 ग्राम की तीन इसके कागस की जो पुडियां आती है, हम लोग तागस के बैक के अंदर इसको बना के रख लीजे, और जिए पैशन्ट है उनको आप दीजिए, चार ग्राम देने के बाद उसके उपर उनको कॉल्डरिंग पिलाईए, स्प्राइट, एक 200 ml या 200 ml की कॉल्डरिंग पूरी पिला दीजे, फिर दो घंटे बाद फिर एक पु इस दिन आपके कहीं भी कृड़िनी में हो या आपके ब्लेडर में हो या आपके कहीं भी फसी वी हो तो यह इंशालला उससे पत्थरी आपकी बिल्कुल बहर आ जाएगी चूरा बनके इस दोस्तों मैंने निकालने का तरीखा आपको बदा दिया है अब थोड़ा सा काटने का तरीखा भी देख लीजिए ओके फ्रेंड्स देखते रहे हैं तेकिए फ्रेंड्स ये दूसरे वाले के अप्थर निकालेंगे इसको पहले अलग कर लेते हैं यहां से कि अब थोड़ा सा अनाड़ी पर हैं दोस्तों पर्फेक्शन नहीं है तो आप चला लीजिएगा देखें फ्रेंड्स इसको यहां से हमें हलका सा करना है इसके बाद हमें उल्टा करके इसको यहां से तोड़ेंगे ताकि इसका भेजा भी पूरा काम में आ जाए देखें प्रेंड्स यह आमने इसको तोड़ा है तो तोड़ते ही पत्थर बहारा आगया इसका देखें इस बार साबुत निकल गया देखें फ्रेंड्स इसको अलग कर लीजे आप यह बेजा है बहुत काम की चीज होती है दूसरा पत्थर इसमें यहां है देखें फ्रेंड्स यह आपको दिख रहा होगा इसमें ओ शिट टूट गया दोस्तों देखें यह दोनों आ गए यह ऐसा था देखिए बहुत काम की चीज होती है दोस्तों यह आप लोग जरूर इसको इस्तेमाल करें और दूसरों को बताएं बहुत सवाब का काम है तो इंशाललह इससे सारी परिशानी दूर हो जाएंगे पत्री का दर्द मैंने देखा है दोस्तों मेरे किसी रिष्टिदार क्यों हो गया था तो यह आप मार्केट से लीजिए जो मचली काटने वाले हैं उन लोगों से लीजिए और इसको बारा गिरा भी खटा कीजिए आप इंशाललह आपका सारी परिशानी दूर हो दोस्तों कि कटिंग करेंगे यह किसी काम की नहीं होती इसको अटा दीगे इसके बाद छोटे छ सही लगे आपकी मचली आपको बनानी है आपको खानी है अब कर देखिए चला के भी कर सकते हैं इसमें एक मोटा काटा होता है बीच में यह फ्राई के लिए बहुत अच्छी चीज होती है दोस्तों एक तीन किलो का पीसे दूसरा चार किलो का है दोस्तों दोस्तों आपने देखा आज करें गटिंगा हम लोग पर्वेश्ची चीज होती है दोस्तों प्रफेट में ही है थोड़ा पस काम चलाने के लिए काट लेते हैं आपको पत्थर दिखाना थे मुझे इसमें से निकाल के दोस्तों बहुत बहुत शुक्री आपका दूआओं में याद रखिए जैग फिशिंग जाकिर खान को असलाम आलिए